आरे भारे साथ कि आप बिग बोस देखते हैं बिग बोस क्या वही शो वह कनेश वाला जिसमें हर वक्लंट लड़ते रहते हैं अरे भाय साथ बिलकुल वही शो अरहे उसमें अपने राखें क्या नाम है उसका कौन भाही साथ मुनवर फारुकी अरे वो तो बहुत बड़ी आये अरे नहीं भाई साब अरे वो अपना आ रखा है ना बिग बॉस में यूटूबर जोकर अच्छा भाई साब क्या आप UK07 राइटर की बात कर रहे हैं सभाईस तो आचुके हैं एक और बिग बॉस की वीडियो लेकर और आज हम बात करने वाले हैं बिग बॉस के एक और कंटेस्टेंट UK07 राइटर बाबु भाईया के बारे में तो पिछली वीडियो में ज़्यादा बात हो नहीं पाएते तो इसलिए सोचा एक और वीडियो बना देते हैं इस बार भी मुनववर फारुकी और UK07 राइटर बाबु भाईया को बिग बॉस में बुलाया गया तो बाबु भाईया बिग बॉस में इस सोच के साथ आये ते कि उनके भी एकद़ सेवेज वाले अलविश यादव की तरह रियल्स बनेंगे उनके बी जो स्टेटस लगें उल्टाई हो गया इधर तो बाबु भाईया का मीमें बनाके रख दिया वो भी जोकर वाले फेस के साथ दिमाग भी चलाया कर उससे भी फाइदा हो तो बाबु भाईया आप कुछ भी बोलते तो उनके उपर ये वाला गान लगा देते हैं तो ये गान जब आया तो तब इ तो बारी है और मीम बनाने वाली बात तो होगी वैसे भी ये बात ऐसी करते हैं जिसमें कोई लोजिक ही नहीं होता मुनावर उसे बोलता है कि भाई तू ना थोड़ा पॉलाइट हो घर के गरागर तो ये सर ये ना फर ये चुप चुप के रहने लग जाती है मैं आपको तो भी बोला पॉलाइट होने मैं एक्जाम्पल दे रहो भाई और सल्मान खार ने भी इनका जो है रोस्ट कर दिया और इस बार का बिग बॉस कौन चीज़ है का कमेंट में जरूर बताना आपको कितने हपते काटने है या जब तक आपकी किरपा बनी रहेगी बिग बॉस तब तक यहीं रहेंगे मेरे हाथ में होता तो फिर